नमस्ते भारत, नमस्ते किसान। मैं गणेश किसान फिर से किसान पाठशाला प्लेटफॉर्म पर BALRAM KISAN जी के साथ में आज हूँ सुंदर पातोंडी, मुक्ताईनगर तहसील में आती है। ये मुक्ताईनगर और शाहपुर बुरहानपुर ये बॉर्डर में है। दस किलोमीटर इधर गए कि <laughs> एमपी, दस किलोमीटर इधर आए कि महाराष्ट्र। ये एमपी महाराष्ट्र इधर उधर हो रहा है। आइए कुछ किसान मित्र हैं जो अपने साथ जुड़े हुए हैं किसान पाठशाला के साथ में, रेवा फ्लोरा टिश्यू कल्चर के साथ में। रेवा जी नाइन का पौधा लगाया है इन्होंने। इस साल में काफ़ी गड़बड़ियाँ रही है ज़्यादा बारिश की वजह से। अभी सामने अगर मैं दिखाऊँ आपको तो करपा सिगाटोका स्प्रेड हो गया है। ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है, कंटिन्यूसली बारिश पीछा नहीं छोड़ रही है। आइए लेकिन किसान से सुनते हैं किसान की मुंह जबानी। नमस्ते भैया, आपका नाम परिचय बताइए, हम लोग कहाँ पर हैं?
गणेश भागवत महाजन, सुंदर पातुंडी, तालुका मुक्ताईनगर, जिल्हा जळगाव, महाराष्ट्र में।
महाराष्ट्र में। ये कौन सा पौधा लगा हुआ है और कौन सी डेट में लगा हुआ है?
ये रेवा फ्लोरा का लगा हुआ है जी नाइन, बाईस जून।
जी नाइन, हम्म हम्म बाईस जून। ओके। रेडिश वगैरह काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है, लेकिन भैया कुछ सिगाटोका बहुत ज़्यादा स्पोरल हो रहा है आपके खेत में, है ना?
हाँ।
ये करपा और सिगाटोका, इसके लिए कुछ प्रोटेक्शन लिया हुआ है अभी, स्प्रे वगैरह?
अभी तो चा तीन एक दिन पहले मारा हुआ है कार्बनडिजम आणि कॉन कॉन्फिडर।
कॉन्फिडर और कार्बनडिज्म, ठीक है। नीचे से कुछ दिया हुआ है फंगिसाइड के रूप में?
न बुरशीनाशक
बुरशीनाशक दिया हुआ है।
कार्बनडिजम, कार्बनडिजम परत कॅल्शियम, कॅल्शियम नायट्रेट आणि बोरॉन।
ओके, ठीक। हाँ, अच्छा, कैल्शियम नाइट्रेट बोरान भी दिया हुआ है, ठीक है। अभी थोड़ा सा इसकी तरफ ध्यान रखना है कि ये जो पत्ते हैं इसके ऊपर कहीं मार्किंग बना के रखो कि आगे वाले पत्ते पे जा रहा है नहीं जा रहा है।
हाँ
अगर जा रहा है तो तुरंत चार दिन के बाद, आप डेली तो खेत में आते ही होंगे, तुरंत चार दिन के बाद अगर ये पत्ते से ये पत्ते में आपको दिखता है तो तुरंत फ़ोन कॉल या वीडियो बनाकर मेरे पास भेज देना है। तो अगली ट्रीटमेंट इसमें कर लेंगे। जैसे आपने कार्बनडिज्म अभी बोला, बराबर, अभी लिया हुआ है तो ये कम से कम दो से तीन दिन बाद आपको दिखना शुरू होगा, ये प्रतिबंध करेगा इसको।
हाँ, कार्बनडिजम
अगर नहीं कर रहा है, अभी बारिश भी कंटिन्यू हो रही है, आज भी क्लाउडी इन्वायरमेंट है, बारिश भी आई हुई है, तो ये जब जब क्लाउडी इन्वायरमेंट और ह्यूमिडिटी बढ़ेगी तब तब ये ज़्यादा स्पोरल होगा, तो उस समय प्रोटेक्शन लेना पड़ेगा। अभी इसके ऊपर लेमिनेशन लेयर बनाना पड़ेगा, लेयर मीन्स क्या कि ये जब भी ह्यूमिडिटी बने तो ये स्पोरल अवस्था में फूटे नहीं और आगे बढ़े नहीं। इसके लिए मैं आपको प्रोटेक्शन बताऊंगा, स्प्रे शेड्यूल वगैरह। जो किसान सुन रहे हैं वो भी ध्यान में रखें। वीडियो में नहीं बता रहा हूँ, लेकिन वीडियो के नीचे नंबर रहेगा, उसके ऊपर आप फ़ोन पे बात कर सकते हो। आपको मैं आपके परिस्थिति के हिसाब से, आपके प्लॉट के परिस्थिति के हिसाब से आपको वहाँ का शेड्यूल बताऊँगा जहाँ से आप बात कर रहे हो, क्योंकि मैं अभी महाराष्ट्र से बात कर रहा हूँ। एमपी और महाराष्ट्र की बॉर्डर है बुरहानपुर की दिशा में, तो हर जगह पे वातावरण अलग है, एटमॉस्फेयर अलग है, पानी अलग है। उस हिसाब से वहाँ पे क्या देना चाहिए वो वीडियो दो ढाई मिनट का अगर आप बनाकर भेजते हो तो वो देखने के बाद एनालिसिस होता है, उसके बाद में ही आपको कुछ चीज़ें बताई जाती है, बराबर। पत्ते वगैरह अच्छे हैं, लेकिन काफ़ी मात्रा में करपा और सिगाटोका दिख रहा है, लेकिन कितना भी हो तो ये पत्तों को कट नहीं करना है,
नहीं कटिंग करनी नहीं।
है उस अवस्था में रखो। इसी पत्ते के ऊपर इसको अपन प्रतिबंध करेंगे, इसी के ऊपर इसको एक लेयर बनाएंगे और वो लेयर में वो उसको छिपाएंगे और आगे के पत्तों में नहीं आने देंगे और इसको नीचे से पुशअप देंगे ताकि अगले वाला ये जो पत्ता है, थोड़ा सा जो पीलापन है, इसमें ग्रीनरी आनी चाहिए। तो ग्रीनरी के लिए भी मैं आपको शेड्यूल बता के दूँ जाऊँगा यहाँ से। बाकी आप लोगों की मेहनत अच्छी है और पवन भाई भी आप लोगों के साथ में है हरदम। <laughs> मुक्ताई नगर में काफ़ी इनका रोल रहा है इस साल, रेवा को आगे बढ़ाने में, Bkisan को आगे बढ़ाने में, किसान पाठशाला को भी अभी ये रन कर रहे हैं, है ना। काफ़ी अच्छा लगा आपके खेत में आने के बाद। थोड़ा सा आगे भी दिख, दिखाई दीजिए मुझे। ये अभी बड़ा हुआ लगता है मुझे, ये पंद्रह दिन में है ना।
हाँ अभी आया ये पंद्रह दिन में इसके अगोदर
हम्म, ये पंद्रह दिन में ज़्यादा बड़ा हुआ है शायद।
मतलब स्प्रेइंग भी स्प्रेइंग की नहीं थी ना।
हाँ
स्प्रेइंग की नहीं थी ना।
हाँ, स्प्रे वगैरह ये चीज़ें जो है ना, जैसे ये नीचे वाला पत्ते के ऊपर दिख रहा है ना, तो तुरंत इसको ऑब्जर्व करना है और तुरंत फ़ोटो वगैरह बनाकर भेज देना है।
स्प्रेइंग अभी की।
जैसे मेरा नंबर भी ले लीजिए, पवन भाई का नंबर तो ही आपके पास में, फ़ोटो या वीडियो बनाकर ऐसे ही घूमते घूमते आने के बाद जो भी डिसीज़ आपको आपके खेत में दिखे, जो आपके आंखों के लिए नया है आज के दिन का, वो वीडियो बनाकर भेज देना है कि ये मुझे दिख रहा है तो इसके लिए मैं क्या करूँ, या फिर ये मुझे दिख रहा है, मुझे समझ में आ रहा है, मैं इसको ये स्प्रे कर रहा हूँ तो क्या ये बराबर है,
हम्म बराबर।
मैं यस बोलूँ या ना बोलूँ या उसमें कुछ ऐड करना है वो बोलूँ, उसको मिक्स करके फिर उसको शेड्यूल को फॉलो कर लेना है। क्योंकि आप लोगों के पास भी खुद आपके खुद एक्सपीरियंस है, क्योंकि काफ़ी दिनों से आप खेती कर रहे हो, बराबर। उसमें थोड़ा सा ऐड करना पड़ेगा, बस उसको ही पुश करके फिर इसमें फर्टिगेशन शेड्यूल में ऐड करके इसको स्प्रे शेड्यूल या ड्रिंचिंग शेड्यूल में आगे बढ़ा के अपन इसको अच्छे से कर सकते हैं। बाकी ऑल इट इज़ आपकी मेहनत वगैरह तो अच्छी दिख रही है। Okay, thank you.
धन्यवाद।